दोस्तों नमस्कार, ए वॉइस फॉर यू में आपका हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। मैं फूलचंद यादव। जैसे कि हर रोज़ आप अक्सर करके देखते रहते हैं EPS 95 पर मैं कुछ न कुछ बताता रहता हूँ। मित्रों, आज आप सुन करके दुखी हो जाएंगे, शायद आपको इस घटना को जानकारी होगी कि आपके EPS पेंशनर के, आपके ही बीच में EPS पेंशनर की डिमांड करने वाले लोगों में एक नाम आता है के पी शिवरामन का। के पी शिवरामन बेचारे लगातार नौ वर्ष से ईपीएफओ कार्यालय पर चक्कर लगाते रहे, लेकिन एक डीओबी डेटा बर्थ सर्टिफिकेट की कमी होने की वजह से, एक स्कूल का प्रमाण पत्र न दे पाने की वजह से उनकी बात को मानी ही नहीं गई, उनकी पेंशन मंजूर ही नहीं। चक्कर लगाते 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 कुछ दिन पहले उन्होंने ईपीएफओ कार्यालय में आत्मदाह कर लिया और अपने जीवन लीला को समाप्त कर लिया। आ, जब ये बात दूर दराज तक फैली, सरकार के कान तक पहुंची, तो आनन फानन में उनकी पत्नी को बुला करके उनके पैसे को रिलीज किया गया। आप सोच करके सोचेंगे, मात्र चौरानवे हज़ार, मात्र चौरानवे हज़ार रुपए के लिए के पी शिवरामन नामक जो है व्यक्ति अगर नौ साल तक चक्कर लगाता है, कैंसर जैसे घातक बीमारी का शिकार होता है और अपनी जीवन लीला को समाप्त कर लेता है, तो ये आपको सोचना होगा कि आप क्या करोगे। आपने दस साल तक आंदोलन किया, सड़कों पे किया, दिल्ली की मशहूर जगह जो प्रदर्शन के लिए होती है, jantarmantar होता है, रामलीला मैदान होता है, इंडिया गेट होता है, ईपीओ कार्यालय का घेराव होता है, प्रधानमंत्री से मिलना होता है, पक्ष और विपक्ष के नेताओं से मिलना होता है। क्या नहीं किए हो, सब कुछ आपने किया है, लेकिन खोदा पहाड़ निकली चूहिया। नौ दिन चले अढ़ाई कोस, रात भर अंडे पकाए, सुबह कच्चे मिले। अब बताइए, जो जीवन सरल और सरस हो जाता है, जिससे जीवन में उदारता आती है, वह कारण होता है पैसे। पैसे आप भीख के रूप में मांग नहीं रहे हैं, कर्ज के रूप में आप मांग नहीं रहे हैं, आपने कंट्रीब्यूट किया है कि आने वाले समय में जो भविष्य निधि में हमारा पैसा गया है वो पैसा मेरे काम के लिए होगा, मेरा परिवार अच्छे से होगा, मेरा समाज अच्छा होगा। अगर आपके कोई सपने तोड़ता है तो वास्तव में दर्द होता है। कोई विश्वास तोड़ रहा है, कोई सपना तोड़ रहा है, कोई दिल तोड़ रहा है, कोई संबंध तोड़ रहा है, कोई दिल तोड़ रहा है। विश्वास, वादा, संबंध और दिल, इन चारों में अगर कोई तोड़ रहा है तो शायद अथक पीड़ा होगी, असहनीय होगी, जो आप बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। और एक दिन हतोत्साहित हो करके, आत्मग्लानि महसूस करके, दुनिया से निराशा हो करके शायद आप सुसाइड कर लेंगे। कुछ लोग, कुछ लोग ऐसे भी मिले हैं जो इस दुनिया से चले गए। कुछ ने उम्मीदें छोड़ दी हैं, कुछ लोग जो है संघर्षरत हैं। तो दोस्तों, अब सरकार इस पर वादा करके, आश्वासन दे करके मुकर जाती है। पीएफओ कार्यालय बताने में सक्षम हो जाता है कि पैसे गए कहाँ। अब आप बताइए, किसी को एक हज़ार मिल रहा है, क्या एक हज़ार में उसका इलाज हो सकता है? अगर जोड़ों का दर्द हो जाए, लीवर में कोई प्रॉब्लम हो जाए, कहीं पर कोई प्रॉब्लम हो जाए, इलाज नहीं हो सकता है। मैं तो सच्ची श्रद्धांजलि अर्पित कर देता हूँ के पी शिव शिवरामन को, जिन्होंने अपने प्राण त्याग कर दिए इस संघर्ष में। जब उनको संघर्ष करके परिवार को ऊंचाई ले जाना था, समाज को ऊंचाई ले जाना था, K P Sivaraman Apollo tyre company में नौकरी करते थे। सेवानिवृत्त होने के बाद ही तो अपने पैसे मांग कर रहे। अगर सरकार सिस्टम से, पीएफओ कार्यालय सिस्टम से टाइम से उनके पैसे रिलीज कर देती तो शायद कुछ दिन दुनिया में और होते, जो संक्रमण बीमारी के शिकार थे वो अपना इलाज कर पाते। आज कितनी विडम्बना है कि उम्मीद होती है हमें जो है पेंशन मिलेगी, सभी ईपीएस पेंशनर वाले बढ़ोतरी जो मांग कर रहे हैं मिलेगी। अब कितनी मांग थी बताइए, साढ़े सात हज़ार रुपये प्लस डीए और पता नहीं क्या इलाज। जबकि सरकारी अस्पतालों में, भारत के जितने सरकारी अस्पताल हैं सबका इलाज होता है, लेकिन अगर इनका इलाज सरकारी अस्पतालों में सबका इलाज फ्री होता है। इस समय तो आप मान के चलिए कि दिल्ली के अस्पतालों में बहुत सारी सुविधाएं बनी हुई, जो E P S ninety five के पेंशनर हैं, अगर वो मेडिकल सुविधा ना मांगे तब भी उनको मेडिकल सुविधा मिल जाती है। सरकार को तो ज़्यादातर ध्यान देने की ज़रूरत है स्वास्थ्य और शिक्षा पे। अगर आप स्वस्थ हैं, आप अपने स्वस्थ होने के लिए, स्वस्थ समाज बनाने के लिए, स्वस्थ देश बनाने के लिए अगर आप संघर्षरत हैं, इसमें कोई बुराई नहीं। अब आप ही के सामने समस्या हो जाए कि आप तीस साल, पैंतीस साल, चालीस साल नौकरी करें और आपको पैसे ना मिल पाए, दर दर आपको भटकना पड़े। दर दर का मतलब कि मेरे ई पी एफ ओ कार्यालय पे आप जाएं, पी एम ओ ऑफिस पे जाएं और सांसद विधायक से मिले, पक्ष वालों से भी मिले, विपक्ष से। समर्थन मैं इस बात का करता हूँ, आपकी लड़ाई क्या है कि किसी ने नहीं कहा आज तक कि ये आंदोलन गलत है या डिमांड गलत है, चाहे वह पक्ष का हो चाहे विपक्ष का हो। आप जानते हैं समाज में हमारे बुजुर्ग आदरणीय होते हैं, सम्मानित होते हैं, पूजा के योग्य होते हैं। पूजा के योग्य का मतलब यह है कि अगर आपके घर में कोई बुजुर्ग आ जाता है तो एक बार उनका चरण स्पर्श करके हाथ जोड़ के प्रणाम तो करते हैं ना। इसलिए उन्होंने त्याग किया है, परिवार के लिए, समाज के लिए त्याग किया है। अगर आज हमारे बुजुर्ग ही उपेक्षित हो जाते हैं, अपमानित होते हैं, आत्मग्लानि में वो अपना जीवन जी रहे हैं, तो वो लोड हृदय पर कितना पड़ेगा ना। जब आप किसी बीमारी के शिकार होते हैं तो डॉक्टर पास जाते हैं तो डॉक्टर कहते हैं भाई सोचा मत करो करो। और कई बार लोग सोचने के लिए मजबूर कर देते हैं।
हम जिए तो जिए, कैसे जिए, करे तो करे, कैसे करे, बड़ी परेशानी है। आज का जो महंगाई का दौर है, आर्थिक स्थिति जो है लोगों को छिन्न भिन्न होती जा रही है, कारोबार छिन्नता भिन्नता की तरफ चला जा रहा है। ऐसे में जिन उम्मीदों के लिए, जिन सपनों के लिए पैसे जमा किए गए थे वो भी न मिल पाए। अगर सरकार पेंशन के रूप में नहीं दे पा रही है, ये पोप कार्यालय नहीं दे रहा है, तो ये पैसे सबको एक मुक्त रिलीज हो जाना चाहिए। इस बात का समर्थन आप लोग देंगे जो हम आपकी बात कर रहे हैं। अगर हमारी बात कहीं त्रुटिपूर्ण लगती है, कहने में मुझसे कोई मिस हो, होता है, तो उसका समर्थन आप देंगे। आज हम के पी शिवरामन पर बहुत दुखी हैं कि अगर एक वृद्ध अपनी जीवन लीला समाप्त कर सकता है, वयोवृद्ध, तो न जाने और कैसे हैं, कल कोई और होगा, परसों कोई और होगा। सरकार को चाहिए कि इस पर जरा कानून बनाए। अब आने वाला बहुत समय, एक हफ्ता रह गया है, एक हफ्ता के बाद जो है चुनाव की घोषणा हो जाएगी, कोर्ट ऑफ कंडक्ट लागू हो जाएगा। तो ऐसे में फिर आप क्या उम्मीद करेंगे? इस सरकार इस सरकार से करेंगे या नई सरकार आएगी, यही सरकार रहेगी? ये सोचना आपको काम है। आप लोगों ने ही नारा दिया करेगा, दिया था। आप लोगों ही, आप लोग ही कहते थे देश में वही राज करेगा जो पेंशनर का काम करेगा। ठीक है, ये नारा आपने दिया था। ये आपने ही कहा था कि हमारा मकसद ये नहीं है कि सरकार को गिराना है या किसी को परेशान करना है, हमारा मकसद है कि हमारा काम मानना है। ठीक है, ये अंदर की बात है, हम मोदी के साथ है, ये सारी बातें तो आपके ही थी। अब आपको ही सोचना है कि अब करें तो क्या करें। हमें तो दुख इस बात का हो रहा है कि के पी शिवरामन जैसे बीमार आदमी जिन खुशियों के लिए वो जीने के सपना बनाए रखे थे, वो खुशियाँ भी नहीं देख पाए, कुछ भी नहीं कर पाए। पेंशन रिलीज हुई, कोर्ट का आदेश भी हुआ, केरल में इसकी पूरी चर्चा हो रही है, भर्त्सना हो रही है। हम भी चिंतित हैं, आप भी सुने होंगे, चिंतित होंगे कि एक पेंशन की डिमांड करने के लिए पीएस पेंशनर अपने पैसे के लिए पीओ को कार्यालय में जीवन लीला समाप्त कर लेता है। तो इससे ज़्यादा दुखद समाचार क्या होगा। हम तो ये करते हैं कि आप लोग अपनी हिम्मत बढ़ाइए, जीवन के दिन ही कितने शेष हैं। अब आप मान लीजिए पचास साठ साल में रिटायर हुए, दस साल में आपके आंदोलन में चले गए, चार छः दस साल और बचे हैं। लेकिन समस्या यहाँ और खड़ी है, जो लोग काम कर रहे हैं EPS 95 के अंतर्गत आ रहे हैं, उनके सपने कि हमें पैसे मिलेंगे, उनके साथ भी हो सकता है ऐसा हो, उनके साथ भी हो सकता है कि ऐसा हो। तो इसलिए जो है आपको एन ए सी की तरह, चाहे एन ए सी के माध्यम से एक कोई बड़ी कमेटी बनानी होगी, संगठन बनाना होगा, एकजुट होगा, एक लामबंद होगा, आगे की योजना तैयार करना आपको काम है। हम तो ये चाहते हैं कि जो सूचना हो वो हम जन जन तक पहुंचा दें।
मेरा मकसद ये नहीं है कि कहीं हंगामा खड़ा करें या आग लगाना हो या नेतागिरी करना हो, इस तरह से कुछ नहीं। जो जनरल सूचनाएं, सामान्य सूचनाएं होती हो आप तक हम पहुंचाएं, आप इसको सुने और देखें, आपको ही सोचना होगा। एक उदाहरण के लिए आपके चलिए, महाभारत का युद्ध होने वाला था, एक तरफ कौरव सेना थी, एक तरफ पांडव। जब अर्जुन ने कहा प्रभु किस से, जब अर्जुन ने कहा कि प्रभु कैसे मैं बाण चलाऊं, सब यहाँ तो अपने ही दिखाई दे रहे हैं, कैसे मैं लड़ूं, तो तो गीता में जो उपदेश भगवान श्री कृष्ण ने दिया है उसमें इतना ही कहे, बेटा मैं तुम्हारे साथ हूँ, लड़ना तो तुम्हें ही पड़ेगा। ये रणक्षेत्र का मैदान है, जीवन संघर्ष है, मैं है, लड़ना तो आपको हर क्षेत्र में ईश्वर आपके साथ है। मेरी बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं सबको। मैं फूलचंद यादव नमस्कार करता हूँ।